हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज का हमारा विषय है मकर राशिफल अप्रैल 2022। तो अप्रैल के 30 दिन कैसे रहेंगे मकर राशि वालों के लिए, कौन सा दिन आपके लिए लाभकारी रहेगा, किस दिन खर्च हो सकता है, किस दिन यात्रा हो सकती है, शादी के रिश्ते की बात किस दिन कर सकते हैं, पूरी जानकारी इस वीडियो में दी जाएगी। लेकिन आपकी चंद्र राशि मकर राशि है तभी यह जानकारी आपके लिए उपयोगी रहेगी। यह जानकारी मैं चंद्रमा के गोचर के आधार पर दे रहा हूँ। चंद्रमा एक राशि पर लगभग सवा दो दिन या ढाई दिन तक रहता है और फिर वापस दूसरी राशि पर गोचर प्रारंभ कर देता है। तो पूरा अप्रैल का महीना चंद्रमा अलग-अलग राशियों पर गोचर करेगा और उससे मकर राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा उसको हम जानेंगे। तो मैं तारीख के हिसाब से आपको बताऊंगा कौन सी दिनांक, कौन सी तारीख आपके लिए शुभ रहेगी, कौन सी तारीख आपके लिए ठीक नहीं है। तो पूरे महीने की जानकारी आपके सामने स्पष्ट हो जाएगी। सबसे पहले बात करेंगे 1 अप्रैल के बारे में। 1 अप्रैल कैसा रहेगा आपके लिए 2022। विदेश यात्रा का योग बन सकता है या दूर यात्रा का विचार इस दिन 1 अप्रैल को बन सकता है यदि आपकी मकर राशि है। पत्नी को लाभ मिलेगा। यदि आपकी पत्नी किसी प्रकार का व्यापार या नौकरी करती है तो वहाँ उनको भी लाभ मिलेगा। आपकी मकर राशि है तो आपकी पत्नी को लाभ मिलेगा। और यदि कोई महिला है, मकर राशि है, शादीशुदा है तो पति को लाभ मिलेगा इस दिन। तो यह स्थिति भी ठीक है। आपको भी लाभ मिलेगा और आपके पति को भी लाभ मिलेगा, या आपको भी लाभ मिलेगा और आपकी पत्नी को भी लाभ मिलेगा। खरीदारी का योग भी या विचार भी इस दिन बन सकता है। भौतिक समस्त प्रकार के लाभ आपको इस दिन मिलेंगे। तो कोई भी सुख सुविधा का साधन ऐसा नहीं है जिससे संबंधित कोई समस्या इस दिन आपको हो। तो सुख सुविधा इस दिन उत्तम रहेगी। धन लाभ का योग, चाहे नौकरी हो चाहे व्यापार हो, आप कोई भी काम कर रहे हैं उसमें आपको लाभ मिलेगा। और कोई समस्या है पुरानी तो उस समस्या का समाधान भी इस दिन आप चाहें तो कर सकते हैं। मान लीजिए किसी से झगड़ा है तो उससे बातचीत करके समस्या को सुलझा सकते हैं इस दिन। या अन्य कोई समस्या है तो उसका समाधान भी इस दिन आप कर सकते हैं। अब बात करेंगे 2, 3 और 4 अप्रैल, ये 3 दिन कैसे रहेंगे। 2 अप्रैल, 3 अप्रैल, 4 अप्रैल, ये 3 दिन आपके लिए ठीक नहीं हैं। पढ़ाई कर रहे हैं, स्टूडेंट हैं तो ठीक रहेगा आपके लिए, कोई समस्या वाली बात नहीं।
भौतिक संसाधनों में रुचि रहेगी। वाहन खरीद लूँ, मकान खरीद लूँ या भूमि खरीद लूँ, इस प्रकार का विचार बनेगा। या घर में कोई साधन, सुख सुविधा का साधन खरीदना है, उसको खरीदने का विचार भी बन सकता है, उसमें रुचि इस दिन बनेगी। पारिवारिक सुख ठीक ठीक रहेगा, लेकिन भय रहेगा इस दिन। इन दिनों में थोड़ा सा डर या भय रहेगा, चाहे नौकरी में है चाहे व्यापार में है। व्यर्थ वाद विवाद से आपको बचना पड़ेगा इन दिनों में, 2, 3, 4 अप्रैल को, अन्यथा समस्या हो सकती है। मस्तिष्क में विचारों की भी अधिकता इन दिनों में अवश्य रहेगी। अब बात करेंगे 5 और 6 अप्रैल। ये 2 दिन ठीक रहेंगे, कोई समस्या वाली बात नहीं है। यदि आप किसी से प्रेम करते हैं तो इससे संबंधित बात परिवार में रख सकते हैं कि मैं विवाह करना चाहता हूँ, प्रेम विवाह करना चाहता हूँ, तो यह बात परिवार में रख सकते हैं। इसके अलावा भी विवाह का विचार इस दिन बन सकता है। यदि आपकी मकर राशि है तो प्रेम विवाह के अलावा भी विवाह का विचार इस दिन बन सकता है। कोई रिश्ता आता है तो इस दिन आप पॉजिटिव रहेंगे विवाह के मामले में। तो माता पिता को भी ध्यान देना होगा। यदि उनकी संतान की मकर राशि है तो 5 और 6 अप्रैल उनके लिए ठीक है। यदि आप शादीशुदा हैं, संतान है, तो संतान की थोड़ी सी चिंता इन दिनों में रह सकती है। लेकिन ये दिन अच्छे हैं, भाग्यशाली दिन हैं, इनमें आपको लाभ अवश्य मिलेगा। आपकी बुद्धि इन दिनों में स्थिर रहेगी। जो भी सोचेंगे उस पर अडिग रहेंगे। इन दिनों में आप उस बात पर अडिग रहेंगे और जो ठान लेंगे वो काम करके रहेंगे इन दिनों में। यात्रा में भी ठीक ठीक, कोई समस्या वाली बात नहीं। उच्च अधिकारी हैं तो उनसे थोड़ी सावधानी आपको रखनी होगी और धन का लाभ अवश्य होगा, चाहे आप नौकरी में हैं चाहे व्यापार में हैं। जहाँ भी धन लाभ की बात करूँ तो वहाँ आपको यही समझना है कि चाहे आप नौकरी करते हो चाहे व्यापार करते हो, लाभ आपको मिलेगा। अब बात करेंगे 7, 8 और 9 अप्रैल, ये 3 दिन आपके लिए कैसे रहेंगे। पत्नी के स्वास्थ्य में नरमी रहेगी। यदि आपकी मकर राशि है, पति की मकर राशि है तो पत्नी का स्वास्थ्य नरम रहेगा, और यदि पत्नी की मकर राशि है तो पति का स्वास्थ्य थोड़ा सा नरम रहेगा। व्यर्थ किसी से बहस ना करें इन दिनों में, 7, 8, 9 अप्रैल को। यात्राएं होगी, शुभ खर्च भी होगा, धन का लाभ भी होगा। व्यापार लेन देन में सावधानी थोड़ी आपको रखनी होगी इन दिनों में। और पार्टनर है अगर कोई व्यापार में तो वहाँ पर भी थोड़ी सी सावधानी 7, 8, 9 अप्रैल को रखनी होगी। अब बात करेंगे 10 और 11 अप्रैल।
इन दो दिनों में आप शादी के रिश्ते की बात कर सकते हैं। मान लीजिए माता पिता हैं, संतान की राशि मकर है, चाहे लड़की हो चाहे लड़का हो, तो उसके रिश्ते की बात माता पिता भी कर सकते हैं 10 और 11 अप्रैल को। और संतान की भी रुचि रहेगी, विवाह का विचार भी बनेगा। संतान का भी, जिसकी मकर राशि है उसका विचार भी बनेगा विवाह का, विवाह की इच्छा होगी। दाम्पत्य जीवन उत्तम रहेगा। यदि शादीशुदा हैं तो दाम्पत्य जीवन भी ठीक रहेगा, कोई समस्या वाली बात नहीं है। सम्मान की प्राप्ति होगी, वृद्धि होगी, तो मान सम्मान भी बढ़ेगा इन दिनों में। पिता को भी लाभ मिलेगा, पिता अगर कोई काम करते हैं तो उनको भी लाभ मिलेगा। प्रेम विवाह में भी ये दिन शुभ रहेंगे। आप किसी से प्रेम करते हैं और परिवार में इस बात को रखना चाहते हैं कि मैं लव मैरिज करना चाहता हूं, तो इस बात को परिवार में इन दिनों में रख सकते हैं। 10 और 11 अप्रैल को रख सकते हैं इस बात को। खान पान में रुचि रहेगी, अच्छी अच्छी जो पौष्टिक खान पान की चीज़ें जो होती है उसमें आपकी रुचि रहेगी। व्यापार भी शुभ रहेगा, धन लाभ का योग बनेगा, चाहे नौकरी हो व्यापार हो, यात्राएं होगी। तो 10 और 11 अप्रैल लगभग ठीक है, कुछ सावधानियां आपको रखनी है। अब बात करेंगे 12, 13 और 14। वैसे तो 10 और 11 अप्रैल बुरे है ही नहीं, सावधानी की कोई बात ही नहीं। तो 12, 13, 14 अप्रैल की बात करेंगे अब। ये दिन ठीक नहीं है, क्रोध रह सकता है, चिंता रह सकती है, पारिवारिक समस्या भी रहेगी इन दिनों में। 12, 13 और 14 अप्रैल 3 दिन। धन लाभ जरूर होगा, पैसा आपके पास आता रहेगा, आमदनी अच्छी रहेगी। शरीर में रोग या नरमी रह सकती है, लेन देन में सावधानी रखें इन दिनों में, 12, 13, 14 अप्रैल को। अब बात करेंगे 15 और 16 अप्रैल। ये दो दिन दाम्पत्य में वैवाहिक जीवन के लिए शुभ है। शादीशुदा है तो कोई समस्या वाली बात नहीं। विवाह का विचार भी बन सकता है इन दिनों में। पति पत्नी को भी लाभ मिलेगा, अर्थात कोई महिला है मकर राशि की तो पति को लाभ मिलेगा, कोई पुरुष है मकर राशि का शादीशुदा तो उनकी पत्नी को लाभ मिलेगा। यात्राएं होगी और शुभ कार्य करेंगे इन दिनों में। शुभ कार्यों में रुचि होगी या कहीं शुभ कार्यों में आना जाना हो सकता है। मंदिर में जाना, विवाह में जाना या अन्य किसी फंक्शन में जाना हो सकता है। यदि आप स्टूडेंट हैं तो शिक्षा में भी शुभ स्थिति रहेगी 15 और 16 अप्रैल को। जल्दबाजी के काम इन दिनों में ना करें। जल्दबाजी का कोई काम है तो 15 और 16 अप्रैल को ना करें। आराम से, धैर्य से हर काम को करें। अब बात करेंगे 17 और 18 अप्रैल।
आप अपनी बुद्धिमत्ता से कार्यों में लाभ अर्जित करेंगे, चाहे नौकरी हो चाहे व्यापार हो। रिश्तेदारों से भी आपको लाभ मिलेगा 17 और 18 अप्रैल को। नौकरी व्यापार संबंधित यात्रा हो सकती है, कहीं पर काम धंधे के मामले में यात्रा करनी पड़ सकती है। कार्यों में सुगमता रहेगी। यदि मार्केटिंग में है तो दौड़ भाग थोड़ी सी ज़्यादा रहेगी, लेकिन लाभ भी मिलेगा। नौकरी व्यापार में लोगों से सहयोग व लाभ भी आपको अवश्य मिलेगा और मान सम्मान की वृद्धि होगी। शुभ दिन है, जरूरी काम इन दिनों में आप कर सकते हैं। कोई महत्वपूर्ण काम है तो इन दिनों में कर सकते हैं। अब बात करेंगे 19 और 20 अप्रैल। धन का लाभ होगा इन दिनों में 19 और 20 अप्रैल को। प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो परिवार में इस बात को रख सकते हैं। आमदनी अच्छी रहेगी, चाहे आप नौकरी में हैं चाहे व्यापार में हैं। पिता को भी लाभ मिलेगा, पत्नी को भी लाभ मिलेगा या पति को भी लाभ मिलेगा। मित्रों से लाभ मिलेगा। भौतिक सभी प्रकार के लाभ आपको मिलेंगे। शुभ दिन है। सामाजिक कार्यों में भी आपकी रुचि रहेगी। विवाह शादी या अन्य कोई समाज का काम है तो वहाँ आप जा सकते हैं, या अन्य कोई फंक्शन है तो वहाँ पर जाना हो सकता है। अब बात करेंगे 21 और 22 अप्रैल। ये दो दिन ठीक नहीं है। दाम्पत्य जीवन में अनबन हो सकती है। यदि शादीशुदा हैं और पहले से ही पति पत्नी में व्यवहार कुशलता नहीं है, झगड़ा हो रहा है तो इन दो दिनों में विशेष सावधानी रखें। यात्राओं से भी विशेष लाभ नहीं मिलेगा। इन दिनों में अगर आप कहीं यात्रा करते हैं तो भी आपको उसमें समस्या रहेगी। अनावश्यक खर्च भी रहेगा। वाणी पर थोड़ा सा ध्यान देना होगा। कड़वाहट होगी वाणी में तो समस्या रहेगी, झगड़ा होगा। लेन देन में भी सावधानी रखनी होगी और मानसिक चिंता रहेगी इन दो दिनों में, 21 और 22 अप्रैल को। अब बात करेंगे 23 और 24 अप्रैल की। 23 और 24 अप्रैल को इन दो दिनों में शादी के रिश्ते की बात कर सकते हैं। माता पिता कोशिश करें, अपनी संतान संतान का विवाह करना चाहते हैं, संतान की मकर राशि है तो माता पिता प्रयास करेंगे इन दो दिनों में तो लाभ मिलता है। कहीं से रिश्ता आता है तो बातचीत भी अवश्य करें 23 और 24 अप्रैल को। यात्राएं अधिक होगी इन दो दिनों में। दाम्पत्य जीवन भी ठीक रहेगा। अगर शादीशुदा है तो कोई समस्या वाली बात नहीं। विचार अधिक रहेंगे, थोड़े से मस्तिष्क में अनेक प्रकार के विचार चलते रहेंगे, आते रहेंगे। ऐश्वर्य की वृद्धि होगी, खरीदारी का योग बनेगा।
तो मान सम्मान ठीक रहेगा, आपका वर्चस्व भी बढ़ेगा। किसी प्रकार की खरीदारी आप इन दिनों में कर सकते हैं। लोगों से मिलना जुलना हो सकता है, आनंद की प्राप्ति रहेगी, मित्रों से लाभ मिलेगा, धन लाभ मिलेगा, चाहे नौकरी चाहे व्यापार हो, धन का लाभ भी मिलेगा। तो 23-24 अप्रैल अच्छे हैं और ज़रूरी काम इन दिनों में आप कर सकते हैं। 25 और 26 अप्रैल पत्नी को धन का लाभ मिलेगा, तो पत्नी के लिए अच्छा है यह दिन। पत्नी का थोड़ा सा वर्चस्व रह सकता है। मान लीजिए पति की मकर राशि है तो पत्नी का दबदबा ज़्यादा रहेगा, और यदि पत्नी की मकर राशि है तो पति का दबदबा ज़्यादा रहेगा। तो यह यह स्थिति भी आपको समझनी होगी। वे जैसा कहेंगे वैसा ही आपको करना होगा, ऐसा हो सकता है। अचानक लाभ का, किसी प्रकार का लाभ भी इन दिनों में मिल सकता है। तो अचानक लाभ का योग भी बनेगा और आपकी जो पत्नी है उनको भी लाभ मिलेगा। यदि आप, आप महिला हैं तो आपके पति को लाभ मिलेगा। नई योजना, धन लाभ हेतु कोई नई योजना इन दिनों में आप बना सकते हैं। 25-26 अप्रैल को कोई व्यापार करना चाहते हैं तो इस प्रकार का विचार बन सकता है, या आमदनी में वृद्धि कैसे करें इस प्रकार का विचार बन सकता है। शिक्षा भी ठीक ठीक रहेगी, कोई समस्या वाली बात नहीं। थोड़ी सी चंचलता जरूर रहेगी और थोड़ी जल्दबाजी भी रहेगी, लेकिन कोई नुकसान वाली स्थिति नहीं है। अब बात करेंगे 27, 28 और 29 अप्रैल, ये तीन दिन आपके लिए कैसे रहेंगे? शुभ रहेंगे। यात्राएं होगी, विदेश यात्रा भी हो सकती है, लंबी यात्राएं हो सकती है। दाम्पत्य जीवन भी अच्छा रहेगा, पति पत्नी में लाभ भी मिलेगा और अन्य स्थितियां भी ठीक रहेगी और खरीदारी का योग भी बनेगा। सामाजिक कार्यों में आना जाना हो सकता है, भौतिक लाभ भी मिलेंगे, सुख सुविधाओं में कोई कमी नहीं रहेगी, धन का लाभ मिलेगा। सभी प्रकार से आपके लिए ये तीन दिन ठीक रहेंगे, 27, 28, 29। लेकिन अंतिम दिन 30 अप्रैल आपके लिए ठीक नहीं रहेगा। यहाँ पर आपको थोड़ा सा गुस्सा आ सकता है या किसी प्रकार का कामकाज से संबंधित भय भी रह सकता है, काम का दबाव रह सकता है, किसी से विवाद हो सकता है और मस्तिष्क में अनेक विचार चलते रहेंगे। अन्य स्थितियां ठीक है, पारिवारिक स्थिति ठीक रहेगी, कोई बड़ी समस्या वाली बात नहीं। यदि स्टूडेंट हैं तब भी कोई शिक्षा में समस्या वाली बात नहीं है, लेकिन फिर भी 30 अप्रैल का दिन इतना अच्छा नहीं है। अब मैं आपको वापस एक छोटी सी जानकारी दे दूं कि इस अप्रैल के महीने में मकर राशि वालों के लिए कौन से दिन ठीक नहीं है, कब से लेकर कब तक। 2 अप्रैल 2022 दो अप्रैल 2022 सुबह ग्यारह बजकर बीस मिनट से लेकर चार अप्रैल 2022 रात की नौ बजे तक यह समय ठीक नहीं है। फिर इसके बाद बारह अप्रैल 2022 सुबह आठ बजकर चालीस मिनट से चौदह अप्रैल 2022 शाम को चार बजे तक यह समय भी आपके लिए ठीक नहीं रहेगा। फिर इसके बाद बीस अप्रैल 2022 वैसे पूरा दिन अच्छा रहेगा, लेकिन रात को बीस अप्रैल 2022 पूरा दिन अच्छा रहेगा, लेकिन रात को ग्यारह बजकर चालीस मिनट से बाईस अप्रैल की रात्रि एक बजकर इक्यावन मिनट तक समय ठीक नहीं है। अर्थात यहाँ बाईस अप्रैल की रात्रि एक इक्यावन, एक बजकर इक्यावन मिनट अर्थात तेईस तारीख यहाँ लग जाएगी, ऐसा समझना है। और अंतिम स्थिति है उनतीस अप्रैल 2022, वैसे पूरा दिन ठीक है, लेकिन शाम को सात बजे से लेकर छः बजकर बयालीस मिनट से लेकर उनतीस अप्रैल की शाम छः बयालीस से लेकर तीस अप्रैल 2022 पूरा दिन तक ठीक नहीं रहेगा। उनतीस अप्रैल का दिन शाम की सात बजे तक ठीक है, उसके बाद फिर ठीक नहीं रहेगी, स्थिति ठीक नहीं है। तो इन ये जो समय है इनमें ज़रूरी काम इससे अलग दिनों में निपटा लेवें। इनमें खरीदारी है या व्यर्थ विवाद है या किसी से कोई ज़रूरी मीटिंग है तो ना करें, ये दिन ठीक नहीं है। और यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे अधिक से अधिक शेयर भी करें ताकि अन्य दर्शक भी लाभान्वित हो सकें। और वीडियो को लाइक भी अवश्य करें, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आने वाले समय में और भी जानकारी आपको समय-समय पर मिलती रहेगी। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।